Hey guys, welcome to Resource Point. आज हम लोग डिस्कस करेंगे PT 365 जो कि हमारी इन्वायरमेंट की है। तो काफ़ी टॉपिक हमारी कंप्लीट हो गई है। एक बार आप लोग इंडेक्स देख लो जिससे कि अंदाज़ा होगा कि यहाँ कितनी टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। तो 3.2 तक हमने देख चुका है। अब हम लोग आज स्टार्ट करेंगे यहाँ पे फॉरेस्ट के साथ। तो फॉरेस्ट में देखने वाले सबसे पहले तो जो वर्ल्ड फॉरेस्ट रिपोर्ट है उसके बारे में देखेंगे, उसके बाद जो भी स्कीम्स वगैरह है उसके बारे में देखेंगे। टाइम बचेगा तो हम लोग लेक्स, Wetland और कोस्ट लैंड के लिए भी यहाँ पे हम लोग टॉपिक्स कुछ कुछ देख लेंगे। फाइन। उसके बाद सस्टेनेबल डेवलपमेंट की एक टॉपिक है और फिर उसके बाद हमारा डिजास्टर मैनेजमेंट है और फिर ज्योग्राफी की यहाँ पे लेसन है। तो बहुत ही कम टाइम लगेगा, मुझे लगता है कि तीन चार लेसन और आएंगे, उसके बाद आपका इन्वायरमेंट भी कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले जो लास्ट लेसन में जो क्वेश्चन पूछी थी उसके आंसर बता देती हूँ और आज आप लोग के लिए कुछ फ्रेश क्वेश्चन है जिसके आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में बतानी है। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछी थी गैंगेस जो रिवर डॉल्फिन है उसके बारे में। ये सारे UPSC के प्रीवियस ईयर ही क्वेश्चन है, तो इसको आप लोग प्रैक्टिस कीजिए। देखिए कैसा क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो अदर देन पोचिंग यहाँ पे पूछा जा रहा है कि क्या क्या पॉसिबल रीज़न है जिसके कारण जो गैंगेस रिवर डॉल्फिन है उसकी पॉपुलेशन डिक्लाइन हो रही है। तो फर्स्ट यहाँ पे कि डैम की कंस्ट्रक्शन और रिवर में बैरेजेस की construction. Yes it is true कि देख ही रहे हम लोग कि डैम की कंस्ट्रक्शन हो रही है जिसके कारण इन लोग की जो हैबिटाट है वो फ्रेगमेंट हो रही है, साथ ही साथ इनका रहने का जो जगह है वो भी यहाँ पे बर्बाद हो रहा है, डिस्ट्रॉय हो रहा है। तो कहीं ना कहीं ये एक रीज़न है जिसके वजह से हम लोग देख रहे हैं कि रिवर डॉल्फिन की जो यहाँ पे पॉपुलेशन है वो कम हो रही है। So first one is correct, तो एक ऑप्शन हमारा गया। सेकंड अगर हम लोग देखें तो रिवर में क्रोकोडाइल की पॉपुलेशन इंक्रीज़ हो रही है। अगर रिवर में क्रोकोडाइल की पॉपुलेशन इंक्रीज़ हो रही है तो उससे यहाँ पे डॉल्फिन का क्या लेना क्या लेना देना, एक चीज़ बताइए आप लोग। <laughs> तो ये तो थोड़ा सा आप समझ सकते हो कि ये एकदम अनकॉमन सी बात है। तो यहाँ पे सेकंड आप एलिमिनेट कर सकते हो, इसमें कोई भी बात नहीं है। ऐसा नहीं है कि अगर क्रोकोडाइल की पॉपुलेशन इंक्रीज़ हो जाएगी तो यहाँ पे डॉल्फिन ख़त्म हो जाएंगे। क्या डॉल्फिन को खाया जाता है क्रोकोडाइल के द्वारा? तो ऐसा नहीं है। थर्ड देखिए, getting trapped in fishing net, yes accidentally, यानी कि गलती से जो है फिशिंग नेट, जो फिश पकड़ने वाली जो नेट होती है उसमें ये डॉल्फिन फंस जाती है जिसके कारण इनकी डेथ हो जाती है। तो यस it is true, ये काफ़ी ज़्यादा ये सही है। तो वैसे भी आप सेकंड जैसे ही एलिमिनेट करोगे आपका आंसर आ जाएगा, बट फिर भी आपको ऑप्शंस पढ़ लेने हैं एक बार। सिंथेटिक फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल और एग्रीकल्चर केमिकल्स जो कि क्रॉप फील्ड में है और ये सारे जो है रिवर्स में चले जाते हैं। तो ये सारे कुछ रीजंस हैं जिसके कारण जो है आप देखोगे कि जो गैंगस रिवर की गैंगस रिवर जो डॉल्फिन है उसकी पॉपुलेशन कम हो रही है। अब यहाँ पे नेक्स्ट देखिए कि ग्वार के बारे में पूछा जा रहा है। इन एनिमल जो क्लस्टर बीन्स है जिसे ग्वार भी कहते हैं, ये ट्रेडिशनली यूज होते हैं वेजिटेबल और एनिमल फीड फीड जैसे, बट रिसेंटली जो कल्टीवेशन है इनकी वो एज्यूम किया जा रहा है कि काफ़ी सिग्निफिकेंस है। तो क्या करेक्ट है इस चार स्टेटमेंट में से? फर्स्ट है कि जो ऑयल एक्सट्रैक्ट किया जाता है इनके बीज से, ये काफ़ी यूजफुल होते हैं बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक की मैन्युफैक्चरिंग में। सेकंड है कि जो गम है इनके सीड से जो निकाला जाता है वो काफ़ी यूज़ होते हैं जिससे कि सेल गैस को एक्सट्रैक्ट किया जाता है। थर्ड है कि यहाँ पे लीफ एक्सट्रैक्ट जो होते हैं इस प्लांट के उसमें प्रॉपर्टीज़ होती है एंटी हिस्टामिन्स की। एंड फोर्थ वन is कि ये हाई क्वालिटी जो बायोडीजल है उसका एक सोर्स है। तो यहाँ पे कौन से करेक्ट है इसके बारे में आपको बतानी है।
ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही पूछा गया है। तो एक एक करके हम लोग स्पेसीज के ऊपर ज़रूर यहाँ पे सॉल्व करेंगे कि कैसे क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपनी आज की टॉपिक। तो बात करते हैं state of the world's forest report 2020। तो रिसेंटली ये जो रिपोर्ट यहाँ पे पब्लिश की गई है, सबसे पहले तो आपको यही पता होना चाहिए कि कोई भी रिपोर्ट कौन सी ऑर्गेनाइजेशन पब्लिश करती है, क्योंकि डायरेक्टली ये एक स्टेटमेंट बन जाता है या फिर अपने आप में क्वेश्चन ही बन जाता है। तो यहाँ पे है यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम और फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, जो कि दोनों मिल के यहाँ पे इस तरीके की रिपोर्ट को पब्लिश करते हैं। देखा जाता है कि पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड में जंगलों की क्या हालचाल है। तो ये चीज़ें देखी जाती है कि किस एरिया में हमारे जो फॉरेस्ट वो कम हो रहे हैं, किस एरिया में ज़्यादा हो रहे हैं। तो मेनली आप देखो कि जंगल का हालचाल यहाँ पर लिया गया है पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड में। तो यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम है प्लस एफ ए ओ है, फाइन। तो अब देखते हैं कि रिपोर्ट के बारे में क्या बातें की जा रही हैं। तो पहले हम लोग इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में देख लेते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में जब से लॉकडाउन लगा है तब से भी आपको देखने को मिलेगा कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन काफ़ी न्यूज़ में रहते हैं। तो ये देखिए, ये यूनाइटेड नेशन की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, यस इट इज़ करेक्ट, जो कि हंगर, भूखमरी जो है ना, उसको पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड में हराने की कोशिश किए करते हैं। यानी कि इनका एक काम है यहाँ पे, मेन एम है कि भूखमरी यहाँ पे मिटाना है, कोई भी लोग भूखे ना रहे, उनको भोजन की प्राप्ति होनी चाहिए। साथ ही इसका गोल यही है कि फूड सिक्योरिटी अचीव करना है वो भी सारे, और मेक श्योर करना है कि पीपल्स जो है उनको हाई क्वालिटी यहाँ पे फूड मिलते रहे, जिससे कि वो अपने एक्टिव और हेल्दी लाइफ्स को लीड करे। साथ ही इसको इस्टेब्लिश किया गया था 1945 में और 194 मेंबर कंट्रीज़ देखने को मिलेंगे। एंड इसके जो हेडक्वार्टर है वो इटली के रोम में है, तो यहाँ पे ये भी ध्यान रखनी है। अब आते हैं रिपोर्ट के बारे में समझते हैं। तो एक्चुअली यहाँ पे आप देखो कि फॉरेस्ट का क्या कंट्रीब्यूशन है उसको यहाँ पे एग्जामिन किया जाता है। पीपल्स किस तरीके से आज के डेट में फॉरेस्ट को यूज़ कर रहे हैं, मैनेज कर रहे हैं, और क्या कोई बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करने के लिए काम भी किया जा रहा है कि नहीं, बायोडाइवर्सिटी को सस्टेनेबल तरीके से यूज़ किया जा रहा है कि नहीं, तो इन सारे तर्कों पर यहाँ पर एग्जामिन किया जाता है। इशूज़ क्या है, जो इशू है इस रिपोर्ट में वो यहाँ पे मेनली देखा गया है जो 2020 का रिपोर्ट था, यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की जो ग्लोबल फॉरेस्ट असेसमेंट रिपोर्ट थी, एक second, global forest resource assessment report थी, उसी के बेसिस पे यहाँ पे इश्यूज जो भी थे उसको यहाँ पे देखा गया है। साथ ही साथ आप देखो कि ये जो एफ आर ए रिपोर्ट था, यानी कि ग्लोबल फॉरेस्ट रिसोर्स असेसमेंट जो रिपोर्ट था, इसमें मेनली ये एग्जामिन किया गया था कि मोर देन 60 वेरिएबल जो भी यहाँ पे आप देखो कि जो फॉरेस्ट को यूज़ करने के लिए या फिर मैनेज करने के लिए या फिर कैरेक्टरिस्टिक इसकी एक्सटेंड जो भी उसका ट्रेंड चलते आ रहा है उन सबको यहाँ पे जो है एग्जामिन किया गया था। फाइन, लेकिन अब समझते हैं कि इस बार की जो यहाँ पे रिपोर्ट है इसका क्या फाइंडिंग है। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जंगलों में 80% से ज़्यादा जो है वो हैबिटाट होते हैं किसके, एम्फीबियंस स्पेसीज़ के, और साथ ही साथ 75% से ज़्यादा जो है आपको बर्ड्स स्पीसीज़ देखने को मिलेंगे, 68% जो है वो यहाँ पे मैमल स्पीसीज़ है। तो जंगलों में आप देख सकते हो कि कितना ह्यूज यहाँ पे जो स्पीसीज़ है वो यहाँ पे रहते हैं, ठीक है। एम्फीबियंस मीन्स आप लोग समझ सकते हो कि जो कि जंगलों जो जंगलों में तो रहते ही है, यानी कि एम्फीबियंस ऐसे एनिमल होते हैं जो कि पानी में भी रहते हैं और ज़मीन में भी रह लेते हैं। इसी के साथ आप रेप्टाइल्स भी देखते हो तो रेप्टाइल्स सिर्फ ऐसे स्पीसीज़ होते हैं जो कि सिर्फ ज़मीन पे रहते हैं, ठीक है। तो एम्फीबियंस आपको दोनों देखने को मिलेंगे, जैसे फ्रॉग है तो फ्रॉग आप देखते हो कि पानी के टाइम में पानी में भी रहते हैं और ज़मीन में भी रह लेते हैं। तो यहाँ पे एटी परसेंट तक जो है यहाँ पे हैबिटाट किसका है, तो एम्फीबियंस का है। बर्ड्स स्पीसीज़ भी है और मैमल्स भी है, जो कि स्तनधारी जो जीव होते हैं उनकी भी यहाँ पे आप देखो काफ़ी ज़्यादा प्रजाति पाए जाते हैं। साथ ही इस जंगलों में अगर हम लोग देखें तो ग्लोबल लैंड एरिया का 31% यहाँ पे लैंड जो है कवर होता है। Half of the more than half of the world की फॉरेस्ट अगर देखें तो पाँच कंट्री में है। पूरे अगर वर्ल्ड में आप देखो तो सेवन कॉन्टिनेंट्स में से पाँच कंट्री ऐसी है जो कि more than half of the world की जो फॉरेस्ट है वो वहीं पाई जाती है। अब एक तो यहाँ पे मैं बताऊंगी नहीं जो कि है ब्राज़ील, तो अमेजन फॉरेस्ट के कारण यहाँ पे जंगलों की जो जंगल है वो बहुत अच्छी तरीके से पाए जाते हैं। दूसरी है कनाडा, थर्ड नंबर पे है चाइना, रशिया एंड यूएस। तो आप लोग ये मस्त आश्चर्य होइएगा कि हमारी कंट्री यहाँ पे काउंट नहीं हो रही है। तो सोचने वाली बात है कि हमारे यहाँ वेस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट, नॉर्थ ईस्ट स्टेट होते हुए भी, हिमालयन स्टेट होते हुए भी हमारे यहाँ जो है इतने ज़्यादा जंगल नहीं है, फॉरेस्ट एरिया नहीं है हमारे यहाँ। ओके, तो हम लोग पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड में टॉप फाइव कंट्रीज़ में भी काउंट नहीं हो रहे हैं। और टॉप फाइव कंट्रीज़ तो छोड़ दीजिए, more than half of the world की जो फॉरेस्ट है उसमें भी हम लोग काउंट नहीं हो रहे। तो बहुत आ, सोचने वाली बात है। एक समय था जब हमारे यहाँ जंगल बहुत हुआ करते थे, लेकिन आज के डेट में इतना ज़्यादा डेवलपमेंट की बात हम लोग कर रहे हैं कि बस सिर्फ डिफॉरेस्टेशन की कहानी चल रही है। तो यही रीज़न है। देखिए डिफॉरेस्टेशन और जो फॉरेस्ट डिग्रेडेशन है, अगर हम लोग पाँच साल की कहानी देखें जो कि 2015 से लेकर 20 तक का, तो जो डिफॉरेस्टेशन, जो पेड़ों की कटाई की जो रेट है ना, वो यहाँ पे थोड़ा कम हुआ है। अगर इसको आप लोग नाइनटीन नाइन्टीज़ के टाइम में देखोगे तो नाइनटीन नाइन्टीज़ के टाइम में तो बहुत धड़ल्ले से ये सारी कामें हुई थी, क्योंकि उस समय रोड कंस्ट्रक्ट करानी थी, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना था और मीन्स अर्बन सिटीज़ भी बहुत ज़्यादा ग्लोबलाइजेशन हो रही थी ना 1991 में, तो इसलिए उस समय डेवलपमेंट बहुत हुआ था। तो अब तो है थोड़े हद तक यहाँ पे अफॉरेस्टेशन प्रोसेस और मिशंस स्कीम्स बहुत सारे लाए गए हैं, पौधारोपण इस तरीके का करके, तो इसलिए अभी जो डिफॉरेस्टेशन की कहानी है वो थोड़ा पाँच साल में कम हुआ है। तो ये अगर स्टेटमेंट आपसे पूछे रेट ऑफ डिफॉरेस्टेशन जो है वो डिक्रीज़ हुई है अगर पाँच साल में, तो yes this statement is true. Second है कि एग्रीकल्चर एक्सपेंशन अगर हम लोग देखें तो ये कंटिन्यू है, यानी कि खेती जो है उसकी एरिया बढ़ते ही जा रही है। और आज के भी डेट में आप देखो एक मेन ड्राइवर है जिसके कारण हम लोग जंगलों को काट देते हैं, फॉरेस्ट फ्रेगमेंटेशन हो रहा है और इससे हमारे जो बायोडाइवर्सिटी है, फॉरेस्ट की जो बायोडाइवर्सिटी है वो कहीं ना कहीं लॉस हो रही है। तो yes this is one of the reason agriculture expansion है जो कि आज के डेट में भी ये कंटिन्यू है। यूनाइटेड नेशन स्ट्रैटेजिक प्लान अगर हम लोग फॉरेस्ट का देखें तो वर्ल्ड आप देखो कि उस ट्रैक में नहीं है जो कि अपने टारगेट को मीट कर सके जो भी फॉरेस्ट से रिलेटेड है, और जिस तरीके से फॉरेस्ट एरिया इंक्रीज़ हो रहा है तो फॉरेस्ट एरिया इंक्रीज़ होगा हमारा 2030 तक, और ये कहा जा रहा है कि तीन परसेंट तक और बढ़ेगा। यानी कि एक समय था जब हमने विनाश किया, अब एक समय आ रहा है कि जब सारी चीज़ें सर से पानी ऊपर उठ जाता है तो फिर कोई भी चीज़ अति हो जाती है, तो excess is bad for everything. तो यहाँ पे अब क्या है ना कि सारे लोग मैक्सिमम समझ चुके हैं कि पेड़ लगाना कितना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग देख रहे हो आप लोग, जो है ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ते जा रहा है, ग्रीन हाउस गैसेस की इमिशन बहुत ज़्यादा हो रही है, तो इन सबको रोकने का एक ही मात्र साधन है और एक ही मात्र सॉल्यूशन है जो कि है एफोरेस्टेशन, ठीक है। तो कहा जा रहा है कि जंगलों की जो रेट है वो बढ़ जाएगी, तीन परसेंट तक का जो टारगेट है हमारा ट्वेंटी थर्टी तक, तो शायद हम लोग इसको मीट कर सके। तो ये चीज़ें यहाँ पे बताई जा रही है कि इस रिपोर्ट की फाइंडिंग है। लेकिन इसके साथ साथ आपका जो एक और रिपोर्ट है जो कि फॉरेस्ट रिसोर्स असेसमेंट, कि हमारे यहाँ फॉरेस्ट रिसोर्स जो है कितना है उसको एक्सेस किया गया, तो उसकी फाइंडिंग क्या है उसको भी देख लीजिए, तब आप बेटर तरीके से समझ पाओगे। यहाँ पे बताया गया है फॉरेस्ट रीजनरेशन, यानी कि जो नेचुरली रीजनरेटिंग फॉरेस्ट एरिया है ना वो डिक्रीज़ हुआ है नाइनटीन नाइन्टी से, ठीक है। तो ये चीज़ आप समझो कि नाइनटीन नाइन्टी से ही क्यों डिक्रीज़ हुआ है, क्योंकि एलपीजी रिफॉर्म हुआ था, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन हुई थी नाइनटीन नाइन्टी वन में, इसलिए इस तरीके का जो है फॉरेस्ट की कटाई बहुत तेज़ी से होने लगी थी। एशिया में आप देखो तो हाईएस्ट नेट गेन है फॉरेस्ट एरिया का, वहीं अगर अफ्रीका में देखें तो लार्जेस्ट एनुअल रेट है नेट फॉरेस्ट लॉस का। तो अफ्रीका में भी बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हो रही है। एक समय था जब वहाँ पे आदिवासी बहुत होते थे, आदि मानव टाइप के लोग बहुत होते थे और वो जंगलों में रहना प्रेफर करते थे, बट अब क्या है कि वहाँ पे भी ये सारी चीज़ें चेंज हो रही है, मॉडर्नाइज हो रहा है, वहाँ पे भी ग्लोबलाइजेशन हो रही है, तो काफ़ी हद तक डेवलपमेंट जो है वहाँ पर भी हो रही है, ठीक है। तो फिर भी ये चीज़ें याद रखिएगा कि एशिया में सबसे ज़्यादा जो है गेन देखने को मिला है फॉरेस्ट एरिया में, और अफ्रीका में सबसे कम जो है यहाँ पे आ, सबसे ज़्यादा लॉस देखने को मिला है, ठीक है। प्रोटेक्टेड एरिया की क्या कहानी है, तो बताया गया है कि पूरे वर्ल्ड वाइड एटीन परसेंट जो फॉरेस्ट है वो हमारे प्रोटेक्टेड एरिया में आ जाते हैं। प्रोटेक्टेड एरिया कहने का मतलब है कि बहुत तरीके से, मान लीजिए कि कुछ किसी किसी एरिया को नेशनल पार्क यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया गया है, किसी एरिया को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर कर दिया गया है, किसी एरिया को आपका कम्युनिटी रिजर्व डिक्लेयर कर दिया गया है, किसी एरिया को Wetland डिक्लेयर कर दिया गया है। तो इस तरीके से प्रोटेक्टेड एरिया के अंदर जो है पूरे वर्ल्ड वाइड एटीन परसेंट फॉरेस्ट वो आपका इंक्लूड हो चुका है। साथ ही ट्वेंटी फाइव परसेंट अगर हम लोग फॉरेस्ट पूरे वर्ल्ड वाइड देखें तो ये प्राइमरी फॉरेस्ट है, यानी कि फॉरेस्ट जिसमें कि कोई क्लियरिटी नहीं है कि यहाँ पे ह्यूमन बीइंग की इंटरवेंशन होगी कि नहीं, ह्यूमन बीइंग आकर रहेंगे कि नहीं। और ऐसी एरिया है यहाँ पे 25 परसेंट पूरे जंगलों का जिसमें कि ये भी डिमार्केट नहीं किया गया है कि क्या वहाँ पे ह्यूमन बीइंग जो है, जो फॉरेस्ट से प्रोड्यूस होने वाले जितने भी रिसोर्सेज है क्या उसको अवेल कर सकते हैं, किस तरीके से उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, कुछ भी नहीं, नथिंग। ओके, साउथ अमेरिका में आप देखो तो हाईएस्ट रेट ऑफ फॉरेस्ट है प्रोटेक्टेड एरिया में, क्योंकि साउथ अफ्रीका में आपको पता है कि Wetland है, वर्ल्ड का सबसे बड़ा Wetland है, जिसके जिसके लिए हम लोग क्वेश्चन भी सॉल्व किए हैं vision ias में। तो बताइए कि कौन सी यहाँ पे, अगर आपने vision ias की फर्स्ट फुल लेंथ टेस्ट को अगर सॉल्व किया है हम लोग के साथ, जो कि हमारे टेस्ट सीरीज़ चल रही है vision ias की, तो उसमें आप लोग से क्वेश्चन ये भी था कि वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट जो Wetland है उसमें अभी आग लग गई थी, तो वो किस तीन कंट्री में है। तो चलिए मैं नाम बता देती हूँ, आपके लिए ये आसान होगा। ये है पेंटानल, पेंटानल है, बट अब आपको बताना है कि ये किन तीन कंट्री से घिरा हुआ एरिया है, ठीक है। तो इसलिए साउथ अमेरिका में ये सबसे हाईएस्ट शेयर ऑफ को आपको फॉरेस्ट देखने को मिलेगा। एक तो ये है, दूसरा आपका अमेजन की फॉरेस्ट है, तो इसलिए ये सारे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। और हाँ, अगर आप लोग को विजन है इसकी टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है, फाइव फुल लेंथ टेस्ट आप लोग को मिलने वाली है, एक कंप्लीट हो गई है, तो आप लोग जो है जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ईमेल आईडी दिया गया है उसमें आप लोग मेल करके पता कर सकते हो, ठीक है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। टेन परसेंट जो वर्ल्ड की फॉरेस्ट है वो एलोकेटेड है बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन में। तो ये प्रोटेक्टेड एरिया की कहानी है जो कि यहाँ पे एसेस किया गया है, क्या क्या रिसोर्सेज है हमारे यहाँ। फॉरेस्ट फायर की अगर बातें कहें, क्योंकि आज के डेट में जो जंगलों में आग लगना वो बहुत आम हो गया है, भारत में ही नहीं और भी कंट्री में आप देखो, और भी कॉन्टिनेंट में आप लोग देखो तो बहुत फ्रिक्वेंट तरीके से जो है जंगलों में आग लग रहे हैं। तो फॉरेस्ट फायर आज की डेट में एक बहुत बड़ी डिजास्टर में भी काउंट हो रही है। तो यहाँ पे आप फायर से देख सकते हो कि आज तक क्या हुआ है कि ट्रॉपिक एरिया में टोटल फॉरेस्ट एरिया का चार परसेंट जो है ना वो लॉस हो चुका है। तो आप समझ सकते हो कि हमने कितना ज़्यादा अपनी जो नेचुरल रिसोर्सेज है उसको खो चुके हैं। Four percent is a huge number, okay. और आप देखो कि कार्बन स्टॉक में भी कमी देखने को मिला है। जो टोटल कार्बन स्टॉक है फॉरेस्ट का वो भी डिक्लाइन हो गया है। यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी में बताया जा रहा है कि ओनली six sixty two giga ton है, वही नाइनटीन नाइनटी बताया गया था कि six sixty eight giga ton है। तो कार्बन स्टॉक का जो यहाँ पे मामला है वो भी डिक्रीज़ हो गया है। कार्बन स्टॉक कहने का क्या मतलब है, देखिए जितने ज़्यादा फॉरेस्ट रहेंगे, जितने ज़्यादा हरियाली रहेगी ना हमारे यहाँ, उतना ठंडा इन्वायरमेंट होगा। आप पहले देखो या अभी भी गांव के एरिया में आप देखो क्या हरियाली होती है, वहाँ पे हरियाली होती है। तो गांव में आप देखे हो कि एसी यूज़ किया जाता है, कूलर ठीक है लेकिन एसी फ्रिज ये सब यूज़ किए जाते हैं नहीं। आज की भी डेट में वहाँ पे ट्रेडिशन मेथड होते हैं, वहाँ पे वही कूलर होते हैं जिससे कि ठंडे पानी पिए जाते हैं और वहाँ पे इतनी अच्छी हवा चलती है क्योंकि वहाँ पे हरियाली बहुत होती है, तो एसी वगैरह की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन वही चीज़ आप शहर में आकर देख लो, कोई भी घर आपको नहीं मिलेगा जहाँ पे एसी ना हो, शायद विंडो एसी तो आपको मिल ही जाए, चाहे चाहे स्प्लिट एसी मिले या ना मिले। तो वही बात है ना कि हमारे यहाँ अगर जंगल नहीं है, पेड़ पौधे नहीं है, तो हम लोग को वो शुद्ध हवा भी नहीं मिलेगी, ठंडी हवा भी नहीं मिलेगी और कार्बन डाइऑक्साइड पूरे एटमॉस्फेयर में घूमता रहेगा। ग्रीन हाउस गैस की इमिशन होती रहेगी, चाहे वो मीथेन हो, सल्फर डाइऑक्साइड हो, नाइट्रस ऑक्साइड हो, कोई भी गैसेस हो, वो हमारे एटमॉस्फेयर में इर्द गिर्द घूम रहा है, जिसके कारण हमारी पूरी इन्वायरमेंट गर्म हो गई है और हमें अच्छा नहीं लगता। बाहर निकलोगे आप तो पूरे पसीने पसीने हो जाओगे, खास करके इस महीने में, जो कि मौसम अच्छा भी होता है बट ह्यूमिडिटी इतनी होती है क्योंकि हमारे यहाँ पेड़ पौधे नहीं है, तो यही प्रॉब्लम है। ओके, तो इससे क्या है कि कार्बन स्टॉक की कमी हो रही है, यानी कि जितना ज़्यादा पेड़ पौधा होता है ना उतना ज़्यादा जो है पेड़ पौधे क्या करते हैं कि एटमॉस्फेयर में जो कार्बन है ना उसको अपनी तरफ खींच लेते हैं, स्टॉक करके रखते हैं, जिससे कि एटमॉस्फेयर थोड़ा कूल रहता है। तो यही चीज़ है, हमारे यहाँ फॉरेस्ट नहीं है तो कार्बन स्टॉक की कमी हो गई है, फाइन। तो ये दोनों की असेसमेंट आपको समझ में आ गई कि क्या बातें की जा रही है।
तो अब आगे बढ़ते देखते हैं यहाँ पे, देखिए ऑल ओवर द वर्ल्ड में बताया जा रहा है प्रोपोर्शन और डिस्ट्रीब्यूशन जो कि ग्लोबल फॉरेस्ट एरिया का है 2020 में। तो ये देखिए ट्रॉपिकल फॉरेस्ट जो कि आपको ट्रॉपिक एरिया में देखने को मिलेगा। इट मीन्स कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से लेकर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में दिस इज़ ट्रॉपिकल एरिया. तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट पाए जाते हैं और ये आपको देखने को मिलेगा। यहीं पे आपका ब्राज़ील में आपको देखने को मिलेगा अमेजन फॉरेस्ट है और यहीं पे पंटेनल और Wetland भी है। तो बताइएगा तीन कंट्री कौन कौन सी है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये है आपका African continent and this is South East Asia. Okay, next यहाँ पे आप देखिए बोरियल है। तो बोरियल आपको ठंडी बर्फीली जगह पे ये देखने को मिलता है। तो जहाँ पे भी स्काई ब्लू कलर की है वहाँ पे आपको बोरियल टेम्प, बोरियल फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। टेम्परेट फॉरेस्ट है, टेम्परेट फॉरेस्ट मतलब कि आप लोग देख सकते हो कि ये होता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से लेकर यहाँ पे नॉर्थ पोल के बीच में जो रीजन है। तो ये लाइट ग्रीन कलर का जो है यहाँ पे आप देखो, और साथ ही साथ यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगा सेम नीचे भी। आ, सब ट्रॉपिकल अगर हम लोग देखें तो ये आपका ट्रॉपिक से जो ऊपर होता है वो सब ट्रॉपिकल आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे ये वाला रीजन, यहाँ पे भी ये वाला रीजन, ठीक है। तो मैप थोड़ा देख लीजिए, काफ़ी अच्छे तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया रहता है, तो आपके माइंड में ये पिक्चर प्रिंट हो जाएगी। अब स्पेसीज की कंजर्वेशन के बारे में बात करें तो फॉरेस्ट स्पेशलिस्ट इंडेक्स है जो कि वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ जो फंड है उनके द्वारा ये आपका डेवलप किया गया है और इसमें ये बताया गया है कि यहाँ पे फेल हुआ है, यानी कि 53% से यहाँ पे जो है हमारा फॉरेस्ट जो स्पेशलिटी है और जो स्पेसीज है वो कम हुए हैं 1970 से लेकर 2014 के बीच में। और हाई रिस्क यहाँ पे कहा, कहा जा रहा है कि स्पीसीज़ को है जो कि वल्नरेबल टू एक्सटिंक्शन है, यानी कि वैसे स्पीसीज़ जिनकी कैटेगरी वल्नरेबल टू एक्सटिंक्शन है आईयूसीएन की जो रेड लिस्ट में ये कैटेगराइज होते हैं। हेल्थ रिस्क अगर देखें तो फॉरेस्ट के कारण हेल्थ रिस्क भी हो रहा है, क्योंकि फॉरेस्ट एसोसिएटेड डिजीजेस भी काफ़ी हो रहे हैं, जैसे मलेरिया हो गया, चैगस डिजीज़ हो गया, लिशमेशनीस हो गई, लाइम डिजीज़ है, एचआईवी है, इबोला है, तो इसके कारण डिजीजेस भी बढ़ रहे हैं। मेजोरिटी जो न्यू इन्फेक्शन डिजीज़ आपको देखने को मिल रहा है जो कि ह्यूमन बीइंग को अफेक्ट कर रहे हैं, जैसे अभी जो हम लोग जूझ रहे हैं सार्स कोव टू से कोरोना वायरस, ये आप देखो कि करंट जो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक है ये भी कारण है क्योंकि ये जूनोटिक है, तो ये जंगलों में आप देखो कि जानवरों से ह्यूमन बीइंग में ये ट्रांसफ़र हो रहा है और उनकी जो इमरजेंस है ये बताया जा रहा है कि जानवरों को जो हैबिटाट लॉस हो रहा है, क्योंकि हम लोग फॉरेस्ट एरिया चेंज कर दिए, फॉरेस्ट का जो जहाँ जगह था वो यहाँ पे ख़त्म होते जा रहा है और ह्यूमन पॉपुलेशन का जो है एक्सपेंशन होते जा रहा है और इतना ज़्यादा एक्सपेंशन हो गया है कि फॉरेस्ट को कटाई करके वहाँ पर बिल्डिंग बनाकर ह्यूमन बीइंग वहाँ पर रह रहे हैं। तो ये दोनों कारण, कारण है जिसके थ्रू आप लोग समझ सकते हो कि ह्यूमन बीइंग का एक्सपोजर भी है और साथ ही साथ फॉरेस्ट भी नहीं है, जिसके कारण कई तरीके के जो आज के डेट में जो कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है ह्यूमन और एनिमल का, इसके कारण जो है बहुत सारे डिजीज़ेस जो है ट्रांसफ़र हो रहे हैं और साथ ही साथ इतने सारे न्यू आउटब्रेक्स भी देखने को मिल रहे हैं, ऐसा बताया जा रहा है इस आपका रिपोर्ट के थ्रू।
तो अब नेक्स्ट आर्टिकल भी देख लेते हैं जो कि है नगर वन स्कीम। ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि ministry of environment forest and climate change के द्वारा अरुणाचल प्रदेश कैपिटल जो कि ईटानगर है उसको यहाँ पे सेलेक्ट किया गया है और यहाँ पे नगर वन जो है यानी कि अर्बन फॉरेस्ट स्कीम को इम्प्लीमेंट किया जाएगा। चलिए ठीक है, ये चीज़ें पहले याद रखनी है कि अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल को यहाँ पे सेलेक्ट किया गया। Fine. What is Nagar Van scheme, ये है क्या इसमें आपको बताना है। एक्चुअली इसके अंदर क्या है ना कि 200 अर्बन सिटीज़ को सेलेक्ट किया जाएगा हमारे कंट्रीज़ में और नेक्स्ट फाइव ईयर्स के लिए, और मेनली यहाँ पे फोकस किया जाएगा कि पीपल्स पार्टिसिपेशन के साथ यहाँ पे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, म्यूनसिपल बॉडीज़, कुछ एन जी ओज होंगे, कॉर्पोरेट्स होंगे और साथ ही लोकल सिटीजन्स होंगे जो कि एक साथ आएंगे और यहाँ पे काम करेंगे, वन को बढ़ाएंगे यानी कि फॉरेस्ट को बढ़ाने का काम करेंगे। प्योर अगर पुणे की अगर वारजे फॉरेस्ट आप देखो तो गुड मॉडल फॉर ग्रोथ है, यानी कि पुणे का जो यहाँ पे वारजे फॉरेस्ट है ना वो काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे जंगलों की संख्या बढ़ी है। साथ ही फॉरेस्ट एक बार अगर इस्टेब्लिश हो जाता है ना तो वो उस राज्य में, जिस राज्य में वो जंगल है उस राज्य की राज्य गवर्नमेंट जो है, स्टेट गवर्नमेंट, वो उसको मेंटेन करते हैं, तो ये भी ध्यान रखना है। And what is urban forestry, ये एग्रो फॉरेस्ट्री आप बहुत पढ़े होंगे, बट अर्बन फॉरेस्ट्री है क्या इसको समझिए। ये एक इंटीग्रेटेड है जिसमें सिटी वाइड अप्रोच लिया जा रहा है। जैसे कि आप देखो कि जो नेचुरल सिस्टम है, प्लांटिंग है, केयर और मैनेजमेंट करना पौधे की, जंगलों की, वो भी सिटी में, तो इससे क्या होगा कि बहुत सारे इन्वायरमेंट जो है हम लोग उसको सिक्योर कर पाएंगे, सोशल बेनिफिट यहाँ पे प्रोवाइड कर पाएंगे जितने अर्बन में रहने वाले लोग हैं। तो इससे क्या होगा कि सारे ट्री डोमिनेटेड जो है उसमें कंसंट्रेट किया जाएगा, साथ ही साथ जितने भी ग्रीन रिसोर्सेज हैं हमारे अर्बन एरिया में उसमें यहाँ पे आपका जो है कॉन्सेंट्रेट किया जाएगा। जैसे कि आप देखो वुडलैंड हो गया, पब्लिक और प्राइवेट अर्बन पार्क हो गया, गार्डन वगैरह हो गए, अर्बन नेचर एरिया हो गया, स्ट्रीट ट्री हो गया, जैसे आप देखते हो कि सड़कों के चारों ओर जो है वो पौधे लगे रहते हैं। स्क्वायर प्लांटेशन है, यानी कि बीच में अगर चौराहा है, ठीक है, तो उसमें भी आप देखते हो कि प्लांटेशन क्या रहता है, बोटानिकल गार्डन है और सिमेंट्रीज है। ये सारे कुछ एरिया आपको अर्बन एरिया में देखने को मिलेंगे जहाँ पे फॉरेस्ट को बढ़ाने की बात की जा रही है, ट्री कवर बढ़ाने की बात की जा रही है। कुछ इससे रिलेटेड न्यूज़ अगर देखें तो हरित प्रात पाथ है, ये हरित पाथ है क्या? एक्चुअली ये मोबाइल ऐप है जिसमें कि ग्रीन हाईवे को क्रिएट करने के लिए फैसिलिटेट किया जाएगा। हरित पाथ है, यानी कि आप देखो पाथ मीन्स रास्ता होता है और हरित मीन्स ग्रीन ग्रीन, तो मोबाइल ऐप है कि कैसे यहाँ पे जो है ग्रीन हाईवे को क्रिएट किया जाए। इससे क्या होगा कि लोकेशन को मॉनिटर किया जाएगा, देखा जाएगा टाइम टू टाइम कि हाँ जो हाईवे प्लांटेशन प्रोजेक्ट है उसमें किस तरीके से जो है ग्रोथ हो रहा है, कैसे जो मेंटेनेंस एक्टिविटीज़ है वो चलते जा रहे हैं, और कुछ जो टारगेट है कि हर एक पौधे जो है कितने दिन में प्लांट करना है, कितने महीने में प्लांट करना है, तो वो जो टारगेट है वो अचीव हो पा रहा है कि नहीं, तो ये सारी चीज़ें ट्रैक की जाएगी अब मोबाइल ऐप के थ्रू। साथ ही आप देखो कि ये नेशनल हाईवे में ये काम किया जा रहा है, तो ऑब्वियस है कि यहाँ पे national highway authority of India जो है वो इंक्लूड है, बट मिनिस्ट्री कौन से है, तो ministry of road transport and highway है। रिसेंटली अगर हम लोग देखें तो national highway authority of India के द्वारा इस तरीके की नेशन वाइड जो प्लांटेशन ड्राइव है इस तरीके के प्रोजेक्ट ली गई है जो कि हरित भारत संकल्प है, जिसमें कि ये प्लांट किया जाएगा। 25 लाख प्लांट से भी ज़्यादा यहाँ पे प्लांट करने की बात की जा रही है।
और 25 दिन में, यानी कि 25 दिन में 25 लाख से ज़्यादा जो है पौधे लगाना है। जितने भी नेशनल हाईवे है उसी के स्ट्रेच, यानी कि जो नेशनल हाईवे है उसी के चारों ओर आपको इस तरीके से पौधे देखने को मिलेंगे जो कि लगाने की बात की जा रही है। और एक ड्राइव चलाया जा रहा है जिसे हरित भारत संकल्प कह रहे हैं। तो चलिए बहुत अच्छी बात है। अब आते हैं कम्युनिटी फॉरेस्ट राइट में। तो ये होता क्या है पहले इसको समझिए, फिर हम लोग देखेंगे कि ये न्यूज़ में क्यों है। तो recently ministry of tribal affairs के द्वारा एक गाइडलाइन बनाया गया है जो कि कम्युनिटी फॉरेस्ट राइट के लिए है और यहाँ पे रहने वाले लोगों के लिए क्या अधिकार है उसके लिए है। तो कम्युनिटी फॉरेस्ट राइट होता क्या है? देखिए हमारे यहाँ दो कानून है। एक कानून है जिसको कि हम लोग कहते हैं scheduled tribes and other traditional forest dwellers recognition of forest right act 2006, जिसे हम लोग फॉरेस्ट राइट एक्ट भी कहते हैं 2006। इतना लंबा कौन याद रखेगा, तो इसको छोटे में ही कह देते forest right two thousand, forest right act 2006। इसमें क्या है ना कि दो टाइप के यहाँ पे राइट्स देखे गए हैं शेड्यूल ट्राइब के। अब देखिए शेड्यूल ट्राइब्स के जो लोग हैं वो आइसोलेट रहते हैं। आज की भी डेट में आप देखो कि मेजोरिटी ऑफ द पॉपुलेशन जो है वो जंगलों में रहना पसंद करते हैं। तो दो तरीके के अधिकार उनको दिए गए हैं शेड्यूल ट्राइब्स को, और जो अदर यहाँ पे ट्रेडिशनल फॉरेस्ट ड्वेलर्स है उनको। जैसे मान लीजिए कि कोई इंडिविजुअल है तो उनका फॉरेस्ट पे कैसा अधिकार है, और अगर कोई ग्रुप रह रहे हैं, पूरे कम्युनिटी रह रहे हैं, तो उनका फॉरेस्ट पे कैसा अधिकार है। तो ये कानून के थ्रू आप देखो जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और ये एक ऐसा कानून है जिसमें कि ट्राइबल और जो अदर, अदर जो ट्रेडिशनल फॉरेस्ट ड्वेलर्स है उनको यहाँ पे उनके ऊपर कानून बनाया गया है कि उनका फॉरेस्ट का जो ज़मीन है ना उसके ऊपर उनका कैसा अधिकार है। साथ ही इसमें आप देखो कि यहाँ पे रिकॉर्ड है सारे फॉरेस्ट राइट का कि कैसे यहाँ पे आ, और नेचर ऑफ एविडेंस यहाँ पे देखा जा रहा है, जो भी यहाँ पे ज़रूरत होता है इस तरीके के फॉरेस्ट लैंड को रिकॉग्नाइज़ करने में और वेस्ट करने में। तो ये चीज़ें यहाँ पे इस कानून के तहत है। साथ ही इस कानून के तहत क्या है कि फॉरेस्ट राइट एक्ट में जो ग्राम सभा है उनको यहाँ पे अथॉरिटी दी गई है कि वो यहाँ पे जो प्रोसेस है कि नेचर को डिटरमाइन करना और इंडिविजुअल और कम्युनिटी फॉरेस्ट राइट या फिर दोनों का यहाँ पे क्या एक्सटेंट है उस चीज़ को यहाँ पे डिटरमाइन करना, उनके लिए जो प्रोसेस को इनिशिएट करना है ये काम ग्राम सभा करेंगे। फर्दर जो यहाँ पे ड्राफ्ट लाई गई है, यानी कि जो गाइडलाइंस लाए गए हैं और जो कम्युनिटी फॉरेस्ट राइट है, रिसेंटली इसको रिलीज़ करने का एम यही है कि यहाँ पे ग्राम सभा को गाइड किया जाए और उनको एम्पावर किया जाए कि वो बेटर तरीके से जो कम्युनिटी फॉरेस्ट राइट है उसको मैनेज करे और कंजर्व करे। तो अभी देख लीजिए कि forest right as per the forest right act के थ्रू क्या था। तो पहले इस कानून के तहत देखते हैं। कम्युनिटी राइट जैसे कि निस्तार है, तो निस्तार में क्या है, जो भी यहाँ पे प्रिंसली स्टेट पहले के हुआ करते थे, जमींदारी थी, कुछ इंटरमीडिएरी रिजीम थे, तो उनके बाद उनको यहाँ पे कहा जाता था कम्युनिटी राइट्स। साथ ही राइट है कि ओनरशिप, यानी कि जितने भी माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस है, जंगलों से कुछ भी जो प्रोड्यूस होता है, चाहे वो फल, फ्रूट, फल, सब्जियाँ या फिर लकड़ी वगैरह कुछ भी जो प्रोड्यूस होता है ना, उनकी ओनरशिप का अधिकार है उनको। उनको ये अधिकार है कि वो उस चीज़ को कलेक्ट कर सकते हैं, उनको ये अधिकार है कि वो इसको यूज़ भी कर सकते हैं और डिस्पोज भी कर सकते हैं। तो मेनली यहाँ पे कम्युनिटी को जो है, जो जंगलों में रह रहे हैं उनके लिए ये सारे अधिकार है। अदर जो कम्युनिटी राइट अगर आप देखो तो यहाँ पे जो वाटर बडीज़ है अगल बगल आपको देखने को मिलेंगे, जंगलों के अदर अगल बगल जो वाटर बडीज़ है, तो वो उससे फ़िश वगैरह या फिर अदर प्रोडक्ट को भी वो यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। राइट अगर आप देखो तो यहाँ पे community tenures of forest habitat है और हैबिटेशन है।
कि कितने सालों तक उनको वहाँ पे रहना है। साथ ही राइट ऑफ सेटलमेंट है और कंजर्वेशन है, यानी कि उनको वहाँ रहने का अधिकार है, लेकिन उनको जंगलों को जो है, जो जो उनके गांव में जंगल है उनको वो कंजर्व करके रखना है क्योंकि वो जंगलों की रेवेन्यू है। तो राइट टू प्रोटेक्ट और रीजनरेट और कंजर्व और मैनेज करने का भी उनको अधिकार है। राइट है जो कि यहाँ पे स्टेट लॉज के थ्रू रिकॉग्नाइज किया जाता है और कोई भी कानून जो कि ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के थ्रू या फिर ऑटोनोमस रीजनल काउंसिल के थ्रू बताया जाता है तो वो सारे कानून उन यहाँ पे अप्लाई होते हैं। साथ ही राइट ऑफ एक्सेस है बायोडाइवर्सिटी का, क्योंकि वो उस जंगल में रह रहे हैं तो बायोडाइवर्सिटी को वो एक्सेस भी कर सकते हैं। और कम्युनिटी राइट है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का या फिर ट्रेडिशनल नॉलेज का, जो भी बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड है या फिर कल्चर डाइवर्सिटी से रिलेटेड है। तो मान लीजिए कि उनके द्वारा भी कुछ यहाँ पे आप आ, उनका जो है यहाँ पे ये प्रॉपर्टी है, क्योंकि वो लोग यहाँ पे रह रहे हैं, इसको कंजर्व करके कर रहे हैं, इनका ध्यान रख रहे हैं, तो ऑब्वियस है कि यहाँ पे जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उनको इस तरीके का अधिकार दिया गया है कि ये उनका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है, क्योंकि उनका प्रॉपर्टी है ना, तो उनको ये राइट भी दिया गया है। साथ ही ट्रेडिशनल नॉलेज भी दिया गया है कि बायोडाइवर्सिटी और जो कल्चर डाइवर्सिटी है उससे रिलेटेड उनको यहाँ पे अधिकार दिया गया है। कोई और अगर ट्रेडिशनल राइट अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे फॉरेस्ट ड्रिलिंग के द्वारा जो यहाँ पे इंजॉय किया जाता है वो सारे राइट्स है। लेकिन यहाँ पे आप देखो कि ट्रेडिशनल राइट जो है, यानी कि हंटिंग करना, कोई भी अगर स्पीसीज़ है, वाइल्ड एनिमल है, उनको मारना, उनको ट्रैप करना या फिर उनके बॉडीज़ के पार्ट को एक्सट्रैक्ट करना, जैसे हाथियों के दांत होते हैं और शेर वगैरह लोग के सब के जो खाल होते हैं, स्नैक्स के भी खाल होते हैं, तो इन सारे बहुत सारे एनिमल्स को जो है मारा जाता है, तो वो काम जो है यहाँ पे नहीं करना है, ये सारे अधिकार उनको नहीं दिया गया है। ठीक है, अधिकार बस यही दिया गया है कि जंगल और जंगल में रहने वाले स्पीसीज़ का ख्याल रखना है, कंजर्व करना है, प्रोटेक्ट करना है, ये सारी चीज़ें हैं। फाइन, तो ये तो इस कानून के तहत इतने प्रोविज़न थे, तो कानून के प्रोविज़न को भी ध्यान रखना है। अब यहाँ पे जो न्यू गाइडलाइन लाया गया है इसके थ्रू देखिए क्या क्या बातें रखी गई है। मेनली यहाँ पे है कि community forest resource management committee बनानी है, जो कि एक एग्जीक्यूटिव आर्म होंगे ग्राम सभा के, जो कि यहाँ पे कम्युनिटी फॉरेस्ट राइट एरिया को मैनेज करेंगे। इसमें क्या है कि पाँच परसेंट से कम नहीं होने चाहिए और टू थर्ड जो मेंबर होंगे वो यहाँ पे आपका शेड्यूल ट्राइब्स होंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखो कि पाँच परसेंट से कम नहीं होंगे, तो अगर पाँच भी होते और टू थर्ड यहाँ पे आपके शेड्यूल ट्राइब्स होते तो कहने का मतलब है कि पाँच में से तीन परसेंट जो है शेड्यूल ट्राइब्स ही होने चाहिए। यहाँ पे फिनेंशियल इंडिपेंडेंस दिया गया है ग्राम सभा को एक फंड के थ्रू, जो कि अगर उनको यहाँ पे मनी की ज़रूरत है, जिस तरीके से वो फॉरेस्ट प्रोड्यूस को सेल कर सके, डेवलपमेंट ग्रांट दे सके, वो भी गवर्नमेंट के थ्रू, तो ये सारा काम वो कर सकते। हमारे यहाँ एक फॉरेस्ट को बचाने के लिए एक कैंपा प्रोजेक्ट चलता है, कैंपा, जो कि है कंपेंसेटरी एफॉरेस्टेशन फंड, यानी कि यहाँ पे एफॉरेस्टेशन करने के लिए, पेड़ रोपण करने के लिए अगर यहाँ पे राज्य सरकार को फंड की ज़रूरत है तो वो भी यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है कैंपा फंड के थ्रू। ठीक है, फर्दर यहाँ पे आप देखिए कि और क्या क्या इंपावरमेंट किया गया, यानी कि क्या क्या यहाँ पे पावर दिया गया है ग्राम सभा को।
ग्राम सभा को पावर दिया गया है कि वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करेंगे, जंगलों को प्रोटेक्ट करेंगे और बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करेंगे। साथ ही अगल बगल जितने भी वाटर सोर्सेज है, कैचमेंट एरिया है, कोई इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया है जो कि उनके राइट, उनके क्षेत्र के अंदर आ रहे, तो वो सारी चीज़ों को कंजर्व करने का अधिकार है। साथ ही उनको एम्पावर किया गया है कि वो पावर और अथॉरिटी जो भी यहाँ पे सेक्शन 5 के तहत रखा गया है फॉरेस्ट राइट एक्ट के तहत, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे रखेंगे और फॉरेस्ट राइट के जो होल्डर और जो होल्डर है उनको उनकी ड्यूटीज़ बताते रहेंगे। साथ ही कंप्लेन भी फाइल करेंगे स्टेट लेवल मॉनिटरिंग कमेटी के सामने अगर कोई भी यहाँ पे इस कानून के प्रोविज़न को वायलेट करता है तो। साथ ही रूल्स भी बना सकते हैं और कुछ अप्रोप्रिएट डायरेक्शन भी यहाँ पे दे सकते हैं कि कैसे यहाँ पे कम्युनिटी फॉरेस्ट राइट की कंजर्वेशन और गवर्नेंस जो है सही तरीके से हो सके। जैसे कि आप देखो कि रेगुलेटिंग पावर कौन है यहाँ पे जो इसको रेगुलेट करेंगे, कौन है जो कि यहाँ पे एक्टिविटीज़ वगैरह देखेंगे, कोई कॉन्फ्लिक्ट हो गया तो उसको भी रिजॉल्व करना है, तो ये सारी चीज़ों के लिए भी यहाँ पे इशूज़ बनाए जाएंगे, सॉरी रूल्स बनाए जाएंगे। साथ ही आप देखो कि जो कम्युनिटी फॉरेस्ट राइट है, कंजर्वेशन है, उसको अप्रूव करना और मॉडिफाई करना, साथ ही एक मैनेजमेंट प्लान लेकर आना, जो कि यहाँ पे आप देखो कि जो community forest right management committee है ना, उनके द्वारा जो भी सजेस्ट किया जा रहा है और प्रिपेयर किया जा रहा है तो वो भी चीज़ें यहाँ पे अप्रूव की जाएगी और उसको यहाँ पे जो है आपका अप्लाई किया जाएगा। So these are the some power है जो कि यहाँ पे ग्राम सभा को एक्सटेंड किया गया है। तो काफ़ी ज़रूरत है आज के डेट में देखते हुए इस तरीके का पावर उनको दिया गया है। नेक्स्ट आते हैं यहाँ पे देखते हैं हैबिटाट राइट। तो हैबिटाट राइट यानी कि जहाँ आप रहते हो वो रहने का अधिकार है आपको। तो फॉरेस्ट राइट एक्ट के तहत यहाँ पे हैबिटाट राइट है जो कि पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप को भी दिया गया है। ये ऐसे ट्राइबल ग्रुप होते हैं जो कि टोटल हमारे यहाँ 13 है और सबसे ज़्यादा जो पाए जाते हैं वो उड़ीसा वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं। तो ये ऐसे ट्राइबल ग्रुप है जो कि काफ़ी ज़्यादा आइसोलेट रहते हैं, इनको बेसिक एमिनिटीज़ भी प्रोवाइड नहीं होती है। तो ये अति पिछड़ा आप ट्राइबल ग्रुप कह सकते हो, इसलिए इनको पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स कहा जाता है। तो रहने का अधिकार यानी कि जंगलों में रहने का अधिकार इस कानून के थ्रू ये पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स को भी दिया गया है। साथ ही इस कानून का आप देखो कि section sub clause one sub clause E है, जिसमें कि राइट बताया गया है, जिसमें कि कम्युनिटी टेन्योर है हैबिटाट का और हैबिटेशन का, यानी कि अगर प्री एग्रीकल्चर कम्युनिटीज़ है या फिर प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप है तो उनके रहने का कितना साल का टेन्योर होगा। कुछ यहाँ पे गाइडलाइंस आप देखो कि हैबिटाट राइट को लेकर बनाया जा रहा है। तो यहाँ पे ड्राफ्ट में जो है हैबिटाट को यहाँ पे डिफाइन किया गया है कि हैबिटाट कहने का क्या मतलब है। तो हैबिटाट कहने का मतलब है कि वैसे जगह जहाँ पे ट्राइबल और जो अदर फॉरेस्ट ड्वेलर रहते हैं उनका कोई एंसेंट कनेक्शन है, पुराने समय से पुराने, अ, उनके कोई एंसेस्टर्स भी रह रहे हैं, उनका कनेक्शन है स्पिरिचुअल, कल्चर और सोशल हिसाब से, या फिर लाइवलीहुड मैटर भी करता है, जैसे कि वो फॉरेस्ट से प्रोड्यूस होने वाली चीज़ों को यूज़ करते हैं, कलेक्ट करते हैं, फिशिंग वगैरह करते हैं, कोई सीजनल उनका कल्टिवेशन है, या फिर मेडिसिनल प्लांट को कलेक्ट करते हैं, कुछ भी ऐसा काम करते हैं तो इसको कहा जा रहा है कि हैबिटाट है वो। साथ ही हैबिटाट राइट जो है ये बंडल ऑफ राइट है, इसमें बहुत सारे कनेक्शन आपको, अ, देखने को मिलेगा। कुछ जो हैबिटाट राइट है जिसमें कि आप देखो कि राइट टू परफॉर्म है, यानी कि सारे जो रिली-, धार्मिक काम है कल्चर सेरेमनीज़ को लेकर, तो वो यहाँ पे परफॉर्म करना है। राइट टू प्रोटेक्ट है और कंजर्व है, यानी कि जो भी नेचुरल एंटिटीज़ है उनको प्रोटेक्ट करो और कंजर्व करो। Right to protect and conserve places है, यानी कि आप देखो कि जंगलों में जो भी रिलीजियस और स्पिरिचुअल पर्पज़ के लिए जो भी सम, को, कोई भी जगह है, जैसे आप देखो कि बहुत सारे ऐसे भी पौधे होते हैं जो कि सैक्रेड ग्रुप्स होते हैं, यानी कि पवित्र पौधे होते हैं, पवित्र ट्री होते हैं, तो उनको भी यहाँ पे कंजर्व करना है। Right to practice culture traditional cultivation system, यानी कि अगर वो लोग कल्टीवेट भी करते हैं कुछ क्रॉप, अगर उगाते वक्त क्रॉप का भी अगर वो कल्टीवेशन वगैरह भी करते हैं तो वो भी वो कर सकते हैं, जिससे कि वो अपने लाइवलीहुड को चला सके, कुछ मतलब कि अर्निंग वगैरह हो जाए। साथ ही हैबिटाट राइट है, जिसमें कि आप देखो कि जो लोग पशुओं को या फिर कोई स्पीसीज़ है अगर उनका हंटिंग करते हैं या फिर ट्रैप करते पकड़ते हैं या फिर उनके बॉडी पार्ट्स को एक्सट्रैक्ट करते हैं, तो ये सारा जो है ये हैबिटाट राइट के अंदर नहीं आता है। तो ये चीज़ें साफ साफ कही गई है कि जो जंगलों में रहते हैं अब उनका ये अधिकार नहीं है कि वो जंगल में रहने वाले जो स्पीसीज़ है उनको वो मारे काटे या फिर खाए या फिर उनके जो बॉडी पार्ट्स है उसको इस्तेमाल करे, तो ये काम नहीं करना है, ठीक है। ऐसा कोई भी काम नहीं करना है जिससे कि जन जंगल में रहने वाले फॉरेस्ट और स्पेसीज को कहीं से भी नुकसान हो, ठीक है। तो बहुत अच्छी आर्टिकल थी जिससे कि आपको ये समझ में आया कि इस कानून के बारे में, फॉरेस्ट राइट एक्ट 2006 के बारे में, यहाँ पे ग्राम सभा को क्या-क्या पावर दी गई है और कुछ न्यू चीज़ें इंक्लूड की गई है जिससे कि ग्राम सभा को और ज़्यादा यहाँ पे एम्पावरमेंट किया जाए, तो वो सारी बातें आपको समझ में आ गई होगी। Fine, habitat right it is very important, इसको आप लोग जो है अच्छे से देख लीजिएगा, very very important. Fine, next coming to the deforestation hot spot. तो देख लेते हैं कहाँ कहाँ ऐसे जो है पेड़ों की कटाई बहुत तेज़ी से हो रही है, जिसे हॉट स्पॉट आज के डेट में कहा गया है। तो एक न्यू रिपोर्ट है जो कि वर्ल्ड वाइड फंड के द्वारा लाया गया है, जो कि world wide fund for nature है, इनके द्वारा एनालाइज किया गया है कि 24 डिफॉरेस्टेशन हॉट स्पॉट है एशिया, लैटिन अमेरिका और अफ्रीका में। तो चलिए देख लेते हैं इस रिपोर्ट के द्वारा क्या कहा गया है। इसके रिपोर्ट के द्वारा बताया गया कि एटीन ईयर्स में टोटल जो ग्लोबल फॉरेस्ट कवर है उसका टू थर्ड जो है वो लॉस हो चुका है ट्रॉपिक और सब ट्रॉपिक एरिया में। वहीं अगर फॉरेस्ट देखें तो 50 परसेंट तक जो अर्थ की लैंड है, जिसमें कि आपका एट, एट थाउजेंड ईयर्स अगो था, आज के डेट में सिर्फ थर्टी परसेंट ही लैंड फॉरेस्टेड है। चलिए बहुत यहाँ पहले आठ हज़ार साल पहले आप देखो तो पचास पर, पचास परसेंट जो ज़मीन में आपका फॉरेस्ट था, आज के डेट में वो थर्टी परसेंट ही रह गया है। इस रिपोर्ट में ये भी बताया जा रहा है कि जो यहाँ पे डिफॉरेस्टेशन ग्लोबली हो रहा है और जो एग्जिस्टिंग अप्रोच है उसको एड्रेस करना चाहिए। साथ ही कमर्शियल एग्रीकल्चर जो है ये लीडिंग कॉज है जिसके कारण डिफॉरेस्टेशन पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड में हो रहा है, क्योंकि लार्ज स्केल फार्मिंग हो रही है, फॉरेस्टेड एरिया जो है वो क्लियर्ड किया जा रहा है, जिससे कि लाइव स्टॉक ग्रेजिंग हो, क्रॉप कल्टीवेशन हो, तो मेनली एग्रीकल्चर सेक्टर्स को और ज़्यादा इंक्रीज़ करने के लिए बताया जा रहा है कि फॉरेस्ट को यहाँ पर काटा गया है। अब चलिए ठीक है, ये तो बता दिया गया कि कहाँ कहाँ ट्वेंटी फोर यहाँ पे डिफॉरेस्टेशन जो हॉट स्पॉट लाया गया है, एशिया में है, लैटिन अमेरिका में है और अफ्रीका में है, ठीक है।
इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में समझते हैं World Wide Fund for Nature. तो ये वर्ल्ड का largest privately financed conservation organisation है। मेनली इनका काम यही है कि जो इंडेंजर्ड स्पीसीज़ है और उनके जो रहने का जगह है उसको ये प्रोटेक्ट करते हैं। और ये पूरे वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्राइवेटली फाइनेंस्ड है, यानी कि फाइनेंस करते हैं कि अगर कोई कंट्री अपने यहाँ इस तरीके से प्रोटेक्ट करने के लिए फंड नहीं जुटा पा रही है तो उनको यहाँ पे फंड प्रोवाइड किया जाता है। World Wide Fund for Nature की अगर बात करें तो मोर देन हंड्रेड कंट्रीज़ में ये काम करते हैं, जिससे कि ज़मीन में अर्थ में रहने वाले जो भी डाइवर्सिटी है उसको कंजर्व कर सके। साथ ही यहाँ पे World Wide Fund for Nature की बात करें तो ये लोकल कम्युनिटीज़ को काफ़ी हेल्प करते हैं, जिससे कि नेचुरल रिसोर्सेज को कंजर्व कर सके जिसके ऊपर वो डिपेंड है, और साथ ही जो मार्केट है उसको ट्रांसफॉर्म कर सके, पॉलिसी को भी ट्रांसफॉर्म कर सके जो कि सस्टेनेबल हो, सस्टेनेबल हो जिससे कि ह्यूमन बीइंग को भी कोई प्रॉब्लम ना हो, इन्वायरमेंट को भी प्रॉब्लम ना हो, और आगे वाले आने वाले जनरेशन को भी वो सारी चीज़ें नेचुरल रिसोर्सेज भी मिलते रहें। साथ ही जितने भी यहाँ पे स्पीसीज़ है उनको रिस्टोर करना, यानी कि उनकी पॉपुलेशन को बढ़ाने का काम करना, उनको प्रोटेक्ट करना जितनी भी पॉपुलेशन बची हुई है, और उनके हैबिटाट को भी प्रोटेक्ट करके रखना। सो ये इनका मेनली यहाँ पे काम होता है। तो इस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिएगा और ध्यान भी रखिएगा, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन से एक दो क्वेश्चन आपको प्रीलिम्स में देखने को मिलेंगे ही। तो चलिए नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं लेक्स, Wetland और कोस्टलैंड के बारे में। तो कुछ टॉपिक देख लेते हैं। सबसे पहले रामसर साइट के बारे में देखते हैं, क्योंकि 2020 में फाइव वेटलैंड्स इंडिया से ऐड किया गया है जिसे Ramsar Convention के अंदर, तो Wetland है जो कि Ramsar Convention के अंदर इसको ऐड किया गया है, फाइव न्यू ऐड किया गया है, तो इसलिए अभी हम लोग इसको देखने वाले हैं कि कौन-कौन से। लेकिन उससे पहले आप ये देखो कि Ramsar Convention 1971 का है क्या। तो ये एक इंटरगवर्नमेंटल इंटरनेशनल ट्रीटी है जो कि रामसर, रामसर कहने का मतलब है कि ईरान की एक सिटी का नाम है रामसर, जहाँ पे ये कन्वेंशन को साइन किया गया था। और मेनली ये बात यही रखे थे कि पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड में जो भी Wetland है ना, जितने भी Wetland है उसको सेलेक्ट किया जाएगा और जितने सेलेक्टेड Wetland होंगे ना उसको कंजर्व किया जाएगा। ठीक है, तो ये हुई बात। अब इंडिया इस कन्वेंशन का पार्टी है कि नहीं? हाँ बिल्कुल है, तभी तो हमारे यहाँ से फाइव Wetland को यहाँ पे चूज़ किया गया है। तो ये five wetland new five wetland नहीं है, इससे पहले ऑलरेडी बहुत सारे हैं। तो आई थिंक कि आज तक जो है 42 Wetland ऐसे हमारे इंडिया से जिसको कि Ramsar Convention में यहाँ पे इनलिस्ट किया गया है। साथ ही इसका एम तो यही है कि जो ग्लोबल नेटवर्क है Wetland का उसको यहाँ पे बना के रखना है और बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के लिए इसको कंजर्व करना है और ह्यूमन लाइफ की सस्टेनिंग के लिए। साथ ही अगर हम लोग देखें जो भी Wetland यहाँ पे डिक्लेयर होते हैं रामसर साइट के अंदर उनको प्रोटेक्ट किया जाता है, क्योंकि इस कन्वेंशन के अंदर बहुत ही स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस है, वो गाइडलाइंस को फॉलो करना होता है और उन सारे Wetland को प्रोटेक्ट करना होता है। रामसर साइट्स आप देखो तो यहाँ पे लिस्ट ऑफ Wetland होते हैं इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के लिए, और ये जो Wetland का इंक्लूजन होता है इस लिस्ट में, इसमें गवर्नमेंट की कमिटमेंट होती है कि हाँ वो यहाँ पे कुछ नेसेसरी स्टेप्स लेंगे जिससे कि यहाँ पे इकोलॉजिकल कैरेक्टर जो है वो यहाँ पे मेंटेन हो सके। लार्जर अगर Ramsar site by area India में देखें तो कौन सा है, तो वेस्ट वेस्ट बंगाल का सुंदरबन Wetland है। और अगर स्मॉलेस्ट अगर रामसर साइट देखें बाय एरिया इन इंडिया तो ये हिमाचल प्रदेश का रेणुका Wetland है। तो ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट याद रखिएगा। लार्जेस्ट तो आपको ऐसे भी याद रहेगा क्योंकि हमारे यहाँ Wetland जो है सबसे बड़ी सुंदरबन ही आपको देखने को मिलेगा और वेस्ट बंगाल में है, और साथ ही हिमाचल प्रदेश जो कि रेणुका Wetland है यहाँ पे। फाइन। अब आप लोग पूरे ऑल ओवर तो इंडिया में आप लोग देख लो कि कितने और कौन-कौन से Wetland है। तो देखिए 42 यहाँ पे Wetland है, सारे नाम यहाँ पे लिखे गए हैं और एक एक करके आप लोग जो है मैप में इसको फाइंड आउट करो और इसकी लोकेशन आप देख सकते हो। अब यहाँ पे देखने के बाद आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी कि कौन-कौन सी स्टेट है जहाँ पे Wetland नहीं है, क्योंकि मैक्सिमम जगह हो चुके हैं। अभी आपका राजस्थान में, अभी आपका जो महाराष्ट्र है उसमें दो आपको देखने को मिलेगा, गुजरात में एक हो गया, यहाँ पर राजस्थान में एक हो गया, एमपी में एक हो गया, तो हर एक जगह एक एक मिला है। लेकिन पहले हम लोग इस चीज़ को देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे राज्य हैं जहाँ पे कोई भी Wetland अभी तक Ramsar Convention के अंदर लिस्ट नहीं हुआ है। फाइन, तो चलिए स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो लद्दाख के तो अभी मिल ही चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कि सबसे पहला गोवा, देन कर्नाटक, ठीक है, फिर उसके बाद तेलंगाना, एंड देन यहाँ पे छत्तीसगढ़ और झारखंड, फिर उसके बाद सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिज़ोरम, और ये हमारा कहाँ है, आसाम में है या फिर ये सेकंड नंबर जो है, एक सेकंड नाम देखती हूँ तब पता चलेगा, दीपोर बील, तो ये आसाम में है, मेघालय, तो मेघालय में भी नहीं है। तो यानी कि टोटल आप लोग देख सकते हो कि कितने राज्य हो गए। तो first, second, third, fourth, fifth, six, seven, eight, nine, ten, तो टोटल टेन राज्य है, ठीक है, जिसमें कि नहीं है। और साथ ही साथ आप लोग देखो कि नॉर्थ ईस्ट के कितने स्टेट है जिसमें कि यहाँ पे आपका Wetland लिस्ट नहीं हुआ है, तो अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिज़ोरम, मेघालय और सिक्किम, ठीक है। तो ये भी आप लोग को याद रखना है। अब कौन-कौन से यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि आपका अभी लास्ट यहाँ पे दिया गया है, तो लद्दाख से आप देखो कि यहाँ पे सोकार Wetland है जो कि लद्दाख से है, लोनार लेक जो कि महाराष्ट्र से है, साथ ही कावरतल Wetland जो कि बिहार से है, आसान उत्तरा कंजर्वेशन रिजर्व जो है वो आपका उत्तराखंड से है। तो ये सारे आप लोग देख सकते हो कि नाम ही देख लो कि कहाँ कहाँ पे कौन कौन से नंबर है, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। अब देखते हैं कि नाइन क्राइटेरिया है, कैसे कह सकते हैं कि कोई एरिया, Wetland क्या होता है? Wetland एक ऐसा एरिया होता है जहाँ पे पानी हो, चाहे वो टेम्परेरी वाटर हो, चाहे परमानेंट वाटर हो, चाहे फ्लोइंग वाटर हो या स्टैटिक वाटर हो, वाटर होना चाहिए। साथ ही यहाँ पे कुछ ना कुछ स्पीसीज हो, चाहे वो फ्लोरा हो, फौना हो, और साथ ही साथ यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी होनी चाहिए और कुछ रेयर या फिर यूनिक कुछ ना कुछ उसमें स्पीसीज होना चाहिए। कुछ उस तरीके के ऐसे लोकेशन में हो जहाँ पे वहाँ के जो इकोसिस्टम है वो उस Wetland पे डिपेंडेंट हो, मीन्स एक बेहतर वहाँ पे जो है कंजर्वेशन करने से जो है उस एरिया में एक अच्छा पॉजिटिव पॉइंट निकल कर आएगा, यानी कि उस एरिया की अच्छी बेटरमेंट हो पाएगी।
तो यहाँ पे देखिए नाइन क्राइटेरिया है जिसके बेसिस पे किसी भी Wetland को इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस का दर्जा दिया जाएगा। उस Wetland में कोई रिप्रेजेंटेटिव या फिर रेयर या फिर यूनिक एग्जाम्पल होना चाहिए किसी नेचुरल या फिर नियर नेचुरल Wetland का, और वहाँ पे वल्नरेबल, इंडेंजर्ड या फिर क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज़ हो या फिर इकोलॉजिकल कम्युनिटीज़ वहाँ पे थ्रेटेंड हो कि आगे आने वाले नियर फ्यूचर में उसकी स्थिति जो है और ख़राब होने वाली है, या फिर पॉपुलेशन ऑफ प्लांट और एनिमल स्पीसीज़ जो है वो सपोर्ट किए जा रहे हो जिसमें कि बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को मेंटेन करते हो, साथ ही प्लांट और एनिमल स्पीसीज़ जिसकी क्रिटिकल स्टेजेस होगी उनके लाइफ साइकिल में, और रिफ्यूजी की भी जिसकी क्रिटिकल स्टेजेस होगी वो भी एडवर्स कंडीशन में। साथ ही यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड या फिर इससे भी ज़्यादा वाटर बर्ड है तो रेगुलरली सपोर्ट होगा उस एरिया में, और वन परसेंट जो इंडिविजुअल है पॉपुलेशन में वन स्पीसीज़ या फिर यहाँ पे sub species of water bird तो उसको अगर सपोर्ट कर रहा है वो Wetland तो, या फिर सिग्निफिकेंट प्रोपोर्शन है इंडिजिनस फिश सब स्पीसीज़ का, यानी कि फिश सब स्पीसीज़ भी होनी चाहिए, कुछ स्पीसीज़ या फिर फैमिली या फिर लाइफ हिस्ट्री स्टेजेस होनी चाहिए। इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ फूड का वो भी फिशेज़ के लिए, स्पॉनिंग ग्राउंड के लिए, नर्सरी हो, माइग्रेशन पाथ हो, साथ ही एक परसेंट जो इंडिविजुअल है पॉपुलेशन में वो भी वन स्पीसीज़ और सब स्पीसीज़ ऑफ Wetland जो कि यहाँ पे नॉन एवियन एनिमल स्पीसीज़ जो है उसके ऊपर डिपेंडेंट है। तो ये सारी चीज़ें अगर कोई Wetland सपोर्ट करता है, इतनी नाइन क्राइटेरिया अगर सपोर्ट करता है तो उसको यहाँ पे Ramsar Convention के अंदर इंक्लूड किया जाता है। फाइन। अब यहाँ पे आप लोग देखो कि डिटेल्स जो कि कुछ न्यू साइट्स के साथ अगर हम लोग देखें तो आसान कंजर्वेशन रिजर्व है जो कि उत्तराखंड में आपको देखने को मिलेगा, और ये आपका एकदम वेस्टर्न पार्ट में है उत्तराखंड के। और आसान अगर हम लोग कंजर्वेशन रिजर्व्स देखें तो ये यमुना बैंक, यमुना रिवर में आपको देखने को मिलेगा, देहरादून डिस्ट्रिक्ट में। कुछ यहाँ पे कौन-कौन से स्पीसीज रहते हैं तो वाइट रम्प्ड यहाँ पे वल्चर है, रडी शेडक है, रेड हेडेड वल्चर है, ठीक है। तो ये सारे यहाँ पे कुछ स्पीसीज है जो कि इस Wetland में मिलते हैं। सेकंड है काबरतल Wetland, तो काबरतल Wetland बिहार में है और बिहार में आपको बीचों बीच देखने को मिलेगा। एक्चुअली यहाँ पे बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे आपको काबरतल Wetland देखने को मिलता है। ये Wetland है जिसमें कि 2620 हेक्टेयर है, इंडो गैंगेटिक प्लेन में देखने को मिलेगा। Northern Wetland, northern Bihar state है ये। और इस Wetland को आप देखो कि यहाँ पे इंपॉर्टेंट स्टॉप ओवर है सेंट्रल एशियन फ्लाईवेज के साथ, और साथ ही साथ देखें तो फाइव क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज है यहाँ पे। तीन तो वल्चर के ही है, एक तो रेड हेडेड जो कि ऐसे वल्चर गिद्ध होते हैं जिनके हेड यहाँ पे रेड कलर की होती है, वाइट रम्प्ड वल्चर है और इंडियन वल्चर है। साथ ही दो यहाँ पे वाटर बडीज़ है, एक तो सोशेबल लैपविंग है और एक बीस पोचार्ड है। तो यहाँ पे स्पीसीज का नाम याद नहीं रखना, ये कोई नहीं आपसे पूछेगा, बस एक बार आप लोग अपने नज़र में उतार लो। मेजर थ्रेट क्या है इस साइड का? मेजर थ्रेट है कि यहाँ पे वाटर मैनेजमेंट एक्टिविटीज़ सही से नहीं हो पा रही है, और जैसे डैमिंग, कैनलाइजेशन, ये सारी चीज़ें अच्छे से नहीं हो पा रही है। नेक्स्ट यहाँ पे लोनार लेक जो कि आपको महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा और इसकी लोकेशन आप देख सकते हो, ये डेक्कन प्लेटू में लोकेटेड है। और साथ ही साथ इस साइड्स में आप देखो तो लेक है एज वेल एज यहाँ पे स्कारपेंट है जो कि यहाँ पे क्रैटर वॉल से आपका फॉर्म हुआ है, क्रैटर वॉल यहाँ पे फॉर्म करता है। तो लोनार लेक है जो कि एक क्रैटर टाइप का है।
ठीक है, ये लेक आप देखो कि यहाँ पे सैलिनिटी बहुत ज़्यादा है, अल्कलाइनिटी बहुत ज़्यादा है और जो आउटफ्लो है उसकी कमी के कारण जो है यहाँ पे मिनरल्स की कंसंट्रेशन देखने को मिलती है। साथ ही अगर देखें कुछ स्पेसीज जो कि इस साइट में पाए जाते हैं, एशियन वॉलीनेक है, कॉमन पुचार्ड है। मेजर थ्रेट अगर हम लोग देखें तो household sewage, urban waste water सब इसी लेक में डंप हो रहे हैं और रिसेंटली जो वाटर है इस लेक का वो पिंक हो गया था और पिंक होने का यहाँ पे रीज़न बताया जा रहा है कि जो सॉल्ट लविंग यहाँ पे हेलो आर्किया माइक्रोब्स है वो यहाँ पे प्रेजेंट है। तो कुछ ऐसे माइक्रोब्स, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आ जाते हैं जिनके कारण जो स्नो है और जो पानी है वो यहाँ पे पिंक देखने को मिला। स्नो तो नहीं, लेकिन पानी यहाँ का पिंक हो गया था। नेक्स्ट यहाँ पे यूपी का जो कि सुर सरोवर है, तो कौन कौन से स्पेसीज है यहाँ पे, तो ग्रेटर स्पॉटेड ईगल आपको देखने को मिलेगा, सॉरस क्रेन जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट बर्ड है ये आपको देखने को मिलेगी यहाँ पे सुर सरोवर में, एंड यहाँ पे आपको कैटफिश भी देखने को मिलेगा। <clears throat> Okay, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे। सो कार Wetland अगर देखें तो ये लद्दाख में मिला है, यूनियन टेरिटरी यूटी बन चुका है। तो इतनी पोर्शन जम्मू एंड कश्मीर है, ये पूरा पोर्शन जो है लद्दाख है, तो सो कार लेक यहाँ पे है। ठीक है, इसकी लोकेशन देखिए। ये जो हाई एल्टीट्यूड Wetland है यहाँ पे मोर देन 4500 मीटर ये एरिया है आपका, और साथ ही साथ जो कॉम्प्लेक्स है इसमें आपका दो कनेक्टेड लेक है, एक तो फ्रेश वाटर यहाँ पे स्टार्टस्पुक शो है और लार्जर जो है हाइपर सलाइन सो लेक सोकर है। <clears throat> तो जो नाम ये ये है सोकर, इसका मतलब है कि white salt efflorescence on the margin of lake, जो कि यहाँ पे सलाइन वाटर के इवापोरेशन से हो जाता है। तो बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा कि सॉल्ट जहाँ पे ज़्यादा इवापोरेशन होता है वहाँ पे आपको सॉल्ट की मात्रा बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी ओशन में। तो यही चीज़ है, सोकर का मतलब क्या होता है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो Tso Kar stands for white salt efflorescence. Okay, जो लोकल क्लाइमेट है वो यहाँ पे एरिड है और ग्लेशियर मेल्ट वाटर है जो कि प्राइमरी वाटर सोर्स है इस लेक के लिए। और ये जो साइट है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं और सेंट्रल एशियन फ्लाईवे भी है और one of the most important breeding area है जो कि ब्लैक नेकेड यहाँ पे क्रेन के लिए है। सोकर बेसिन की बात करें तो यहाँ पे A one category important bird area है, आ, वो भी बर्ड लाइफ इंटरनेशनल के द्वारा ये दिया गया है। और साथ ही साथ अगर बात करें तो ए वन कैटेगरी जो है ये ग्लोबली थ्रेटेंड स्पेसीज में आता है। अदर कैटेगरी आप देखो ए टू है जो कि रेस्ट्रिक्टेड रेंज स्पेसीज है, ए थ्री है जो कि बायोम रेस्ट्रिक्टेड स्पेसीज है, ए फोर है जो कि कॉन्ग्रीगेशंस है, यानी कि ट्वेंटी वन परसेंट अगर ग्लोबल पॉपुलेशन वन और मोर स्पेसीज का है तो वो ए फोर कैटेगरी में आता है। तो ये सारे कैटेगरी आप समझ गए, यानी कि ए वन कैटेगरी है जिसमें कि आपका थ्रेटेंड स्पेसीज है, उसकी पॉपुलेशंस जो है उसके ऊपर अभी आ, कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है, मे बी उनकी पॉपुलेशन गिर सकती है। और ए टू में क्या है तो रेस्ट्रिक्टेड रेंज स्पेसीज है, यानी कि बस इतने ही रेंज है जहाँ पे जो है ये स्पेसीज आपकी प्रेजेंट है। तो कुछ पर्टिकुलर लोकेशन है, जैसे कि आप एशियाटिक लाइन ही देख लो, अफ्रीकन चीता ही देख लो, तो कुछ कुछ एरिया में ही अब ये सारे बचे हुए हैं। तो इसका क्या करना है कि इसको ए टू कैटेगरी में रखा जाएगा क्योंकि रेस्ट्रिक्टेड रेंज स्पेसीज है ये। ए थ्री है बायो रेस्ट्रिक्टेड स्पेसीज है कि उसी एरिया में जो है ना वो यहाँ पे रेस्ट्रिक्टेड है, यानी कि बायोम वैसा उनको इन्वायरमेंट की ज़रूरत होती है। जैसे आप देखो कि बहुत बार एशियाटिक लायन जो है उनको ट्रांसलोकेट करने की बात की जाती है, लेकिन बात यही आ जाता है ना कि उनको जैसा इन्वायरमेंट चाहिए उस तरीके का इन्वायरमेंट वहाँ पे मिल रहा है कि नहीं। जहाँ पे भी उस तरीके का क्लाइमेट होगा, वेजिटेशन होगी, उस तरीके की रेनफॉल होगी, जो भी उनको प्रॉपर ज़रूरत है उस तरीके का लैंडस्केप होगा, तो वैसा अगर ज़रूरत होगा तभी कोई स्पेसीज को ट्रांसलोकेट किया जाता है। तो ए, ए थ्री कैटेगरी में रखे जाते हैं जो कि बायोम रेस्ट्रिक्टेड है कि वो इसी एरिया में सर्वाइव कर सकते हैं और कहीं नहीं सर्वाइव कर सकते वैसा वाला, या फिर इसी क्लाइमेट में वो सर्वाइव कर सकते हैं और कहीं नहीं सर्वाइव कर सकते वैसी वाली स्पेसीज को ए थ्री कैटेगरी में रखा जाता है। स्पेसीज जो कि यहाँ पे है तो इंडेंजर्ड सैकर फैल्कन है, एशियाटिक वाइल्ड डॉग है और डोल है, वल्नरेबल स्नो लेपर्ड भी यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे सुखना लेक भी है जिसको कि Wetland डिक्लेयर किया गया है। तो देख लेते हैं यहाँ पे अगर हम लोग बात करें चंडीगढ़ Wetland अथॉरिटी, तो इनके द्वारा नोटिफिकेशन लाया गया है कि सुखना लेक को भी Wetland जैसा डिक्लेयर किया जाए, वो भी Wetland रूल्स 2017। देखिए Ramsar Convention जो है ना, ये जितने भी इंटरनेशनल कन्वेंशन होते हैं या फिर आपका ट्रीटी होता है, तो उसके बेसिस पे हम लोग को अपने कंट्री में जो है ना कुछ कानून लाने होते हैं, तब हम लोग उनकी रूल्स रेगुलेशन को अपने कंट्री में अपने हिसाब से जो है, मतलब उनकी रूल्स रेगुलेशन है बट अपने एरिया के और अपने कंट्री की जो ज़रूरत है उस हिसाब से उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। तो हमारे यहाँ Ramsar Convention के ऊपर जो है Wetland conservation and management rule 2017 में हम लोग लाए थे, जिसके तहत हम लोग जितने भी Wetland डिक्लेयर किया गया है तो उसको अपने हिसाब से कंजर्व करते हैं, क्योंकि हमारी सरकार जो है कमिटमेंट कर रखी है। तो लिस्ट ऑफ Wetland जो है इंडिया में वो डेवलप किया जाता है और Wetland डेफिनेशंस जो है वो Ramsar Convention के तहत है, जिसको इंडिया रेटिफाई कर चुकी है, यानी कि ओके कर चुके हैं। Wetland रूल्स अगर 2017 का देखें तो इसमें Wetland जितने भी हमारे कंट्री में उसको प्रोटेक्ट करने की बात की जाती है, और Wetland जो है वो कौन बताते हैं कि इस एरिया को Wetland कहेंगे, तो ये सेंटर, स्टेट और यूटी, यानी कि अगर आपका सेंट्रल गवर्नमेंट भी कर सकते हैं, राज्यों के राज्य सरकार भी कर सकते हैं और यूनियन टेरिटरी के यूनियन टेरिटरी एडमिनिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। इससे क्या है कि राज्यों को और यूटी को पावर दिया गया कि वो यहाँ पे प्रोहिबिटेड एक्टिविटीज़ जो है ना उसके ऊपर नज़र रखते रहे। It means कि Wetland या Wetland के चारों ओर जो भी काम को बंद किया गया है कि ये सारे एक्टिविटीज़ एटलीस्ट नहीं होना चाहिए, तो राज्य में राज्य सरकार और यूटी में यूटी, यूटी एडमिनिस्ट्रेशन जो है उसके ऊपर नज़र रखते रहेंगे कि हाँ ये सारे एटलीस्ट प्रोहिबिटेड काम जो है वहाँ पर नहीं हो। तो क्या क्या प्रोहिबिटेड एक्टिविटीज़ होती है Wetland में, तो देखिए कोई कमर्शियल माइनिंग ना करने लगे, साथ ही कोई इंडस्ट्री ना सेटअप कर दें, साथ ही large scale commercial live stock ना इस्टेब्लिश कर दे, या फिर पोल्ट्री फार्म नहीं है वहाँ पे इस्टेब्लिश कर दे, या फिर कोई परमानेंट कंस्ट्रक्शन नहीं होना चाहिए। साथ ही आप देखो कि फ़िश या माइग्रेटरी बर्ड का जो फीडिंग होता है पब्लिक के द्वारा वो भी नहीं होना चाहिए। सॉलिड वेस्ट डंपिंग, कचरा भी नहीं फेंकना है। साथ ही जो अनट्रीटेड वेस्ट है, गंदे है, उसको भी नहीं डिस्चार्ज करना है। और पोचिंग, यानी कि आप देखो कि यहाँ पे पोचिंग वगैरह होता है वो भी नहीं करना है। और प्लास्टिक कैरी बैग का तो यहाँ पे इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि फिर यहाँ पे पानी के ऊपर फ्लोट करेगा और पॉल्यूशन होगा और चोक भी हो जाएगा।
सुखना लेक के बारे में कुछ यहाँ पे स्टैटिक देख लेते हैं। सुखना लेक मैनमेड लेक है, देखिए ये आर्टिफिशियली बनाया गया है चंडीगढ़ में, जो कि 1958 में बनाया गया था और शिवालिक हिल्स की ये फुट फुट हिल्स में है और इसको डिज़ाइन किया गया है कि जिससे कि जो भी रन ऑफ वाटर है ना हिल से, उसको यहाँ पे कलेक्ट किया जाएगा इस, यानी कि हिल से जो भी पानी गिरती है ना तो नीचे एक लेक बना दो जिसमें कि आपका पानी जो है यहीं पे रहेगा और यहाँ के अगल बगल लोगों को इससे फ़ायदा होगा, ठीक है। तो ये एक इसका कारण था यहाँ पे मैनमेड लेक बनाने का। इससे पहले ये जो लेक था ना, इसको लिविंग एंटिटी या लीगल पर्सन का भी दर्जा दिया गया था। अब किसी भी आज की डेट में आप देखो कि उत्तराखंड में हो गया या फिर बहुत सा, बहुत सारे ऐसे जगह पे जहाँ पे बहुत सारे लेक्स को, रिवर्स को, हमारे गंगा रिवर को ये लीगल पर्सन या लीगल एंटिटी का दर्जा दिया गया है। इसका क्या मतलब होता है? इसका यही मतलब होता है कि जैसे आ, हमारे हम जैसे ह्यूमन बीइंग है, हमारे पास फंडामेंटल राइट है, है कि नहीं? तो जो राइट हमें दिया गया है बीइंग ए ह्यूमन बीइंग, तो वही चीज़ राइट जो है हम लोग यहाँ पे लीगल पर्सन मान लिए है। तो यानी कि अगर आप लेक को गंदा करते हो तो कहीं ना कहीं उनके राइट का हनन कर रहे हो। लेक्स का अधिकार है कि वो साफ़ सुथरा रहे, अच्छे से रहे, एकदम वेल्दी हेल्दी रहे, तो वो चीज़ें रखना है, ठीक है। तो यानी कि जो भी अधिकार होता है एक एक लेक्स का या फिर रिवर का साफ़ सुथरा होने का, तो वो अधिकार वॉयलेट नहीं करना है। तो अगर कोई लोग उसमें कचरा डंप करते हैं या अगल बगल माइनिंग करते हैं तो उनको उनके ऊपर जो है पेनाल्टीज लगेगी, ठीक है। तो लीगल पर्सन और लीगल लिविंग एंटिटी भी इनको दर्जा दिया गया, तो ये भी ध्यान रखिएगा। तो दो तीन पॉइंट्स हैं जो कि आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। एक तो ये मैनमेड लेक है और शिवालिक हिल्स के फुट हिल्स में नीचे में है, चंडीगढ़ में है। एंड फोर्थ वन इज़ कि ये लीगल पर्सन जैसा और लिविंग एंटिटी जैसा इसको डिक्लेयर किया गया है। फाइन। सो, आज के लिए इतने ही रखते हैं। नेक्स्ट कल हम लोग मैंग्रोव इकोसिस्टम देखेंगे। आज Wetland के बारे में डिटेल देख लिए। आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा और समझ में आया होगा कि कहाँ कहाँ कौन कौन से Wetland है। अच्छा एक सेकेंड रुकिए, यहाँ पे हम लोग जितने भी Wetland देखे हैं मैप में, तो ये तो मैं आपके ऊपर छोड़ दी थी कि आप इसको देख लेना, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे एक बार आप लोगों को रिवाइज़ करा देनी चाहिए, है कि नहीं? मेरी ये ड्यूटी बनती है कि मैं आप लोग को यहाँ पे बताऊँ कि किस राज्य में कौन कौन से यहाँ पे Wetland है, तो आपका रिवीजन हो जाएगा, फिर जाकर आप भी अपने हिसाब से देख लीजिएगा। तो नॉर्थ ईस्ट से स्टार्ट करते हैं क्योंकि ये UPSC का फेवरेट एरिया है। तो आसाम में अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे दो नंबर पे है दीपोर बिल, ठीक है। फिफ्टीन आपका यहाँ पे नागालैंड में आप देख सकते हो, जो कि क्या है, तो सॉरी सॉरी ये मणिपुर है, ओके, हिमा ये अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ओके ओके ये गलत गलत हो गया, मैं इसके पहले भी बोल दी थी। तो नागालैंड और ये आपका मणिपुर है जहाँ पे आपका लोकटक लेक है, तो लोकटक लेक को तो बहुत पहले ही Wetland का दर्जा दिया गया। तो मैं जो बता रही थी कि नहीं, जो जो आपका राज्य है जिसके अंदर नहीं आता है Wetland, तो उसमें आपका नागालैंड होगा, ठीक है, मणिपुर नहीं होगा। फाइन, इसको ध्यान रख लीजिएगा, ओके। फिर उसके बाद त्रिपुरा में अगर हम लोग देखें तो 24 यानी कि रुद्र सागर लेक है, तो ये त्रिपुरा में है। तो यहाँ पे हो गया दीपोर बिल, यहाँ पे आपका मणिपुर में लोकटक लेक हो गया, एंड यहाँ पे आपका जो है त्रिपुरा में क्या हो गया, तो रुद्र सागर लेक, ठीक है। आते हैं नॉर्थ में, जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख वाला रीजन देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे सेवन है, यानी कि सबसे हाईएस्ट पॉइंट में आपको वुलर लेक देखने को मिलेगा। सबसे नॉर्दर्न रीजन में हमारा कौन सा Wetland है, तो वुलर लेक है। उसके नीचे आता है हमारा यहाँ पे होकेरा Wetland, ठीक है। और टेंथ है यहाँ पे हमारा सुरीना सुरीनसार मानस मानसर लेक। तो ये तीन है जो कि जम्मू एंड कश्मीर वाला एरिया में।
और लद्दाख की बात करें तो लद्दाख में सबसे पहले जो है शो मोरोरी है और आज के डेट में आपका शो यहाँ पे शोकर मिला है, ठीक है। शो मोरोरी और शोकर ये दो है लद्दाख से। तो लद्दाख बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है, तो इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे नीचे आते हैं, पहले जहाँ कम है, ठीक है, हाँ यूपी में देखिए, यूपी में बहुत ज़्यादा है, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है। तो यूपी में क्या क्या है, यूपी के लिए थोड़ा नीचे जाना पड़ेगा, नंबर्स यहाँ पे नीचे, हाँ तो एक ही साथ आपको दिख सके। यूपी में है अपर गंगा रिवर, ठीक है, उसके बाद आता है यहाँ पे thirty four that is Saman biosphere reserves, bird sanctuary है, समन बर्ड बर्ड सेंचुरी, ठीक है। और फिर उसके बाद आता है, आता है थर्टी सिक्स, ये है संडी बर्ड सेंचुरी, एंड थर्टी सेवन ये है सरसाई, एक सेकेंड, सरसाई नावर झील, ठीक है, थर्टी सेवन आपने देख लिया। थर्टी थ्री आप देखो यहाँ पे पार्वती अर्गा, और फिर उसके आता है थर्टी फाइव, ये भी है समसपुर आपका बर्ड सेंचुरी। तो thirty two, thirty three, thirty four, thirty five, thirty six, thirty seven ये लगातार हैं यहाँ पे, थर्टी टू से थर्टी सेवन, ठीक है। तो ये सब है आपका नवाबगंज बर्ड सेंचुरी है, पार्वती अर्गा है, समन बर्ड सेंचुरी है, एंड समसपुर यहाँ पे बर्ड सेंचुरी है, संधि बर्ड सेंचुरी है और सरसाई नावर झील है। तो आप देख सकते हो कि एस एस से यहाँ पे चार है जो कि Wetland आपको यूपी में देखने को मिलेगा, एंड अभी फिर पांचवा यहाँ पे मिला है जो कि सुर सरोवर है। फाइन, तो यहाँ पे पांच एस एस जहाँ आपको देखने को मिले ये आपका कहाँ हो गया, यूपी में हो गया। लेकिन इसके अलावा आप एस से देखो तो यहाँ पे सुंदरबन Wetland है, तो इससे तो आप लोग कंफ्यूज नहीं होगे कि ये आपका जो है वेस्ट बंगाल में है। और एस से एक और है सांभर लेक, तो सांभर लेक आपका कहाँ है, तो ये राजस्थान में है, तो इससे भी आप लोग जो है यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना। और साथ ही साथ यहाँ पे एस से आपका एक है समंत कोटा लेक, तो समंत कोटा लेक कहाँ है, ट्वेल्व, ये नीचे है क्या, यस यहाँ पे है केरल में। तो समंत कोटा लेक ये आपका जो है नीचे हो गया, ठीक है। तो एस से जितने भी मेजोरिटी है वो आपको यूपी में देखने को मिलेगा। तो अभी तो बिहार में भी एक मिला है जो कि थर्टी नाइन नंबर पे है आपका काबरतल, ठीक है। और अगर हम लोग गुजरात की बात करें जो कि थर्ड नंबर पे है, तो गुजरात में आपका नाल सरोवर बर्ड सेंचुरी है, ये याद रखना है। महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में अब दो हो चुके हैं, पहले तो 2019 में मिला था नंदूर मधमेश्वर को, और फिर अभी आज के डेट में यहाँ पे लोनार लेक को मिला है, तो दो यहाँ पे महाराष्ट्र से हो गए। अगर आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश में एक है कोलेलू कोलेरू लेक, ठीक है। और उड़ीसा की बात करें तो उड़ीसा में आपका दो है, सिक्सटीन एंड सेवनटीन, जो कि है चिल्का लेक और भितरकनिका मैंग्रोव्स। फाइन। वेस्ट बंगाल में एक तो आपका सुंदरबन हो गया, ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन है, और एक है ईस्ट कोलकाता Wetland, तो ये आपका वेस्ट बंगाल का हो गया, ठीक है। और फिर मध्य प्रदेश में अगर हम लोग देखें तो भोज Wetland है यहाँ पे, ये आप देख सकते हो फोर्टी भोज Wetland. राजस्थान में एक तो हमने देखा यहाँ पे Sambhar lake, and second one is Keoladeo national park, so this is again important. And last चलते हैं तमिलनाडु में, तो तमिलनाडु में आपको देखने को मिलेगा कि पॉइंट कैलिमर है, wild life sanctuary and bird, ये आपका Bird sanctuary, wild life sanctuary है, ठीक है। और केरल में आपका तीन है, तो ये भी आप देख लीजिए इलेवन ट्वेल्व थर्टीन। तो केरल में क्या क्या है, सबसे पहले अष्टमुदी Wetland है और सस्तमकटा, सस्तमाकोटा यहाँ पे लेक है और वेम्बडन Wetland है। तो ये तीन आपका जो है केरल में है, फाइन। तो यहाँ पे हम लोग देखें कि तेलंगाना में नहीं है, छत्तीसगढ़ में नहीं है, झारखंड में नहीं है, इवन यहाँ पे गोवा और कर्नाटक में नहीं है, अरुणाचल प्रदेश में नहीं है, सिक्किम में नहीं है, और नागालैंड हो गया, मिजोरम हो गया और मेघालय हो गया, फाइन। तो इतने राज्य है जहाँ पे आपको नहीं देखने को मिलेगा। तो गाइस आज के लिए बस इतने ही रखते हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट है उसे हम लोग डिस्कस कर लिए। और अगर ये पूछा जाए कि कितने राज्य हैं जिसमें सिर्फ एक Wetland है, सिर्फ जिसमें सिर्फ एक Wetland, तो यहाँ पे हमारा तीन जो है वो तो हो गया, एक तो असम हो गया और एक त्रिपुरा, एक मणिपुर, फाइन। उसके अलावा एक बिहार हो गया और उसके अलावा आप देखो कि एक आंध्र प्रदेश हो गया, and next one is Gujarat और मध्य प्रदेश। तो one two three four five six seven, seven है और ये आपका तमिलनाडु हो गया, सेवन एट। तो टोटल एट राज्य हमारे यहाँ हैं जिसमें कि मात्र एक Wetland है। तो इस तरीके से आप लोग याद रखिए, क्योंकि काउंटिंग के बेसिस पे भी पूछ लिया जाता है क्वेश्चन, तो किसी भी तरीके से UPSC बना सकती है। जितने तरीके से आपका दिमाग चल सकता है उतने तरीके से आप सोचिए और इसको पढ़िए, ठीक है। तो I hope कि आपको बहुत आइडिया भी मिल जाता होगा कि कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है और क्वेश्चन कैसे पूछे जा रहे हैं। तो Wetland में जिस तरीके से क्वेश्चन लास्ट ईयर में पूछे गए हैं उसे हम लोग नेक्स्ट लेसन में डिस्कस कर लेंगे। तो गाइज मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेसन में। अगर आपको ये लेसन अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए। अगर आप लोग को vision ias की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है, जो कि यहाँ पे सेकेंड आपका फुल लेंथ टेस्ट इस बार संडे को होने वाला है, तो देखिए कोविड नाइन्टीन की ऐसी सिचुएशन है जो कि मेरे बहुत सारे रिलेटिव फ्रेंड्स के पेरेंट्स फ्रेंड्स सब कुछ सबको ही अधिकतर अफेक्टेड हो चुके हैं। तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, उन लोगों को भी देखना पड़ रहा है, इसलिए यहाँ पे टेस्ट सीरीज़ जो है वो आपका वीक में दो दिन आता था, बट अब एक दिन कर दे रही हूँ कि एवरी संडे मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगी, क्योंकि सिचुएशन बहुत ही वॉर्स है। आप लोग भी अपना ख्याल रखिए, अपने फ्रेंड्स का, अपने फैमिली का ज़रूर ख्याल रखिए, क्योंकि इस समय बस एक इमोशनल जो कनेक्टिविटी है वो ज़्यादा काम आता है और क्या ही कर सकते हैं, बहुत ही बुरी सिचुएशन है, बट कोई नहीं, जल्दी ही हम लोग इससे रिकवर हो जाएंगे। आप लोग इस चीज़ पे ज़्यादा ध्यान मत दीजिए, अपने पढ़ाई पर और अपने हेल्थ पे ध्यान दीजिए, ठीक है। तो वही चीज़ है, मैं आपको इन्फॉर्म करना था, क्योंकि आप लोग सोच रहे होंगे कि कल आज इसका टेस्ट नहीं आया, तो बस यही रीज़न है कि मैं संडे को प्रोवाइड कर पाऊँगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम मेरे इधर फंस जा रहे हैं, मैं जल्दी आप लोग का लेसन भी नहीं लेकर आ पा रही हूँ टाइम पे, तो ये भी थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, टाइम, ठीक है। तो थोड़ी दिन की बात है, इसको एडजस्ट कर लीजिए, फिर हम लोग जो है सब जब सारी चीज़ें ठीक हो जाएगी तो फिर सब कुछ टाइम पे आ जाएगा, है कि नहीं। तो हर एक रात के बाद अंधेरा होता है, तो हमारी भी सवेरा ज़रूर होगी, कोई बात नहीं। आप लोग को डीमोरलाइज नहीं होना है, डीमोटिवेट नहीं होना है और अपनी स्टडी को इसी तरीके से कंटिन्यू रखना है। तो मिलते हैं कल इसी तरीके से हम लोग। आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।